नमस्कार, Raaggiri वीकेंड इंटरव्यू सीरीज में आप सभी का स्वागत है। और स्क्रीन के दूसरे हिस्से में है इस देश और दुनिया के जाने माने tabla वादक pandit ramkumar mishra जी। और आज हम उनके सफर पर बातचीत करेंगे, साथ ही उनका जो संगीत सफर है उसके जो अलग अलग आयाम हैं उस पर भी बातचीत होगी। यानी वो जितना क्लासिकल प्रोग्राम्स में बजाते हैं उतना ही सेमी क्लासिकल प्रोग्राम्स में भी आप उनको देखेंगे, तो उस पर भी बातचीत करेंगे। लेकिन सबसे पहले पंडित जी बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद शिवेंद्र जी।
तो पंडित जी पहला सवाल तो जो है जिसका जवाब अब तक देते देते मेरे ख्याल से आप थक चुके होंगे कि अगर अगर मतलब pandit chhannulal mishra पूरी दुनिया में लोग उनको जानते हैं उनकी गायकी की वजह से, लेकिन आपने tabla वादन चुना।
<laughs> जी।
अब मैं तो इसकी वजह जानता हूं कि tabla वादन के पीछे आपका परंपरा जो माँ की तरफ से आई है वो परंपरा है, लेकिन जो नए सब्सक्राइबर्स हैं जिनको नहीं पता है उनके लिए आप थोड़ा सा ये किस्सा बताइए कि आखिर पंडित जी के घर में उनकी संतान ने गायकी की बजाय तबले को क्यों प्राथमिकता दी।
हाँ हाँ हाँ, जरूर। जैसा कि आपने कहा, मैं कहता आ रहा हूँ, मैं फिर से कहूँगा जरूर आपके नए जो व्यूअर हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, उनके लिए कि मैं बचपन में मैं पिताजी से तीन साल की उम्र से गाना ही सीखता था।
हम्म
और मैं दो साल, जब पाँच साल का हुआ तो मैं कुछ छोटी चीजें जैसे दादरा है, भजन है, ये सब मुझे पिताजी सिखाए थे, तो मैं गाने लगा था। तो पिताजी मुझे हर प्रोग्राम में अपने साथ ले जाते थे और मंच पे बीच में अपने प्रोग्राम के बीच में एक गाना गवा देते थे, पांच मिनट ऐसा कुछ। ये सिलसिला चलता रहा। लेकिन जब मेरी उम्र सात साल की हुई तो मेरा झुकाव तबले की रिदम की तरफ हुआ। एक्चुअली झुकाव मेरा पाँच साल की उम्र से ही हो गया था। उस समय फिल्मों में के गाने, मैं काफी किशोर कुमार का मैं बहुत बड़ा फैन हूँ, तो उनके गाने सुनता था। और रेडियो में एक प्रोग्राम उस समय आता था, बिनाका गीतमाला। ये बात मैं आपको बता रहा हूँ सिक्सटी सेवन, सिक्सटी एट की, सिक्सटी सेवन की मैं तीन साल। तो उस बिनाका गीतमाला में मैं पूरा बैठ के, वो मुझे इंतजार होता था कि बुधवार को प्रोग्राम आता था और उसको मैं सुनता था। और एक घंटा जितना देर वो चलता था, वो सारे गानों के साथ में अमूल स्प्रे का उस समय दूध का डिब्बा आता था, एक एक केजी का, एक आधे केजी का। तो बड़े वाले को मैं बायां बनाता था, छोटे वाले को tabla, और हर गाने के साथ में जो भी गाना आता था मैं उस पर ठेका बजाता था। फिर धीरे धीरे ये सिलसिला ये हुआ कि मैं फिल्मी गानों के साथ में तो दरवाजे पे बजा रहा हूँ ठेका, कभी खिड़की पे लगा रहा हूँ। इस बात को मेरी मम्मी ने गौर किया कि ये ठेका बजाता है और बहुत अच्छा बजा रहा है ठेका, जैसे जो फिल्मों में बज रहा है वैसे ही कोशिश करता है, वही सारे कट वगैरह। तो उन्होंने पापा से कहा कि ऐसा है, ये गाना तो आप सिखा ही रहे हैं, गाना तो आप घर की चीज है, लेकिन मैं सोचती हूँ कि इसको मैं tabla सिखाऊं। और मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा कि मेरी मम्मी tabla महर्षि pandit anokhelal mishra जी की सुपुत्री हैं और ये भी मैं बताऊंगा कि जितने मेरे नाना जी के शागिर्द उस समय थे, पंडित ईश्वरलाल मिश्रा जी, pandit chhote lal mishra जी, मेरे मामा पंडित राम जी मिश्रा जी, कलकत्ते में पंडित महापुरुष मिश्रा जी, तो जितना tabla उनको मालूम था उतना ही tabla मेरी माँ को भी मालूम था। क्योंकि नाना जितनी देर क्लास करते थे, मेरी माँ सबसे उनसे क्लोज थी, उतनी देर मम्मी खिड़की के पीछे खड़े होकर तीन घंटे चार घंटे सब सुनती रहती थी। सारे स्टूडेंट चले जाते थे, शिष्य, तो मेरे नाना जी कहते थे आ जाओ भाई, हमको पता है कि तुम सब सुन ली हो, आके जरा हमको निकास दिखा दो, हमको पता है तुमने सब याद कर लिया है, हमको निकास दिखा दो, एक मिनट देख लेंगे, बजा के भी दिखा दो ताकि सब सही हो जाए। खैर, तो मम्मी ने मुझे tabla शुरू किया सिखाना। उस समय मेरी अवस्था सात साल की थी। और फिर धीरे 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 एक दो साल होते होते गाना तो मैं कर ही रहा था, लेकिन वो जो कि नब्बे परसेंट गाना था, दस परसेंट tabla था, वो उल्टा हो गया। नब्बे परसेंट मेरा झुकाव तबले की तरफ हो गया। तो फिर पिताजी से ये हुआ, पापा ने कहा कि अच्छी बात है, चलो भाई तबले में स्कोप ज्यादा है और फिर हमारे साथ संगत भी करेगा और अच्छा है, बढ़िया है भाई, संगीत से तो जुड़ा कोई काम होना चाहिए। और भी चूंकि नाना जी के पक्ष से इतना इतना बड़ा नाम है उनका, ठीक है, tabla फिर हमको स्वीकृति मिल गई पिताजी से। और मैं ग्यारह वर्ष की उम्र में नाइनटीन सेवेंटी फाइव में मैंने संकट मोचन संगीत समारोह में पिताजी के साथ संगत भी करी और tabla सोलो भी बजाया। और हनुमान जी की कृपा से वो जो सिलसिला चला तबले का, वो आज तक सीखना बजाना, सारी दुनिया में घूमना, सब हनुमान जी ने कराया।
पंडित जी, ये आ, संगीत प्रेमियों का दुर्भाग्य ही कहा जाएगा कि pandit anokhelal mishra जी यानी आपके नाना जी का निधन बहुत असमय हो गया था, बहुत कम उम्र में हो गया था। जाहिर है आपको उनसे सीखने का मौका नहीं मिला रूबरू बैठकर, लेकिन वो जो उनके संस्कार थे, वो जो उनकी परंपरा थी, जो उनके कहानी किस्से थे, वो जरूर आपको बताए गए होंगे, वो हमसे साझा कीजिए।
देखिए, सबसे पहले तो यह बता दूं कि नाना जी का मेरे स्वर्गवास चौवालीस साल की उम्र में हो गया था, चौवालीस के थे वो, और उसमें उत, उतने ही उम्र में उन्होंने सारी दुनिया में नाम कमा लिया। और उनका देहांत हुआ नाइनटीन फिफ्टी एट में और मेरा जन्म हुआ नाइनटीन सिक्सटी फोर में, तो मैं उनको नहीं देख पाया। लेकिन जो चर्चाएं अपनी माँ से, अपने गुरुओं से मैंने सुनी है कि उनका वो अथक बारह बारह घंटे का जो रियाज उनका होता था, और प्रोग्राम से आते थे तब भी कहीं से बजा के आ रहे हैं, रात को प्रोग्राम खत्म हो रहा है, कहीं से कलकत्ते से आ रहे हैं, कहीं से बारह बजे भी घर आ रहे हैं, तो फिर तुरंत कपड़ा वपड़ा बदल के कुछ खा पी के हल्का, फिर वो बारह एक बजे रात को रियाज के लिए बैठ गए। तो वो रियाज का उनका जो शौक था, यही सबसे बड़ी बात थी। और सादगी उनकी जो थी, कई दफा ऐसा हुआ कि जब कहीं जाते थे प्रोग्राम में, वो ट्रेन में, तो उनके शागिर्द जो होते थे उनको लोग pandit anokhelal mishra समझ के माला वाला पहना देते थे, क्योंकि वो मूंगे का कुर्ता धोती सब पहन के औलाद। मेरे नाना जी बहुत सिंपल सादा कुर्ता कॉटन का ये पहन के। एक दफा की बात है, हमारे मामा जी जिनको मैं बोलता था, हमारे नाना जी के बहुत सीनियर शागिर्द पंडित ईश्वर लाल मिश्रा जी, उन्होंने एक दफा वो घर पे रह के सीखते थे, वो पंडित छोटे लाल मिश्रा जी, ये सब ये सब लोग मेरे नाना जी घर पे रह के खा मतलब वही खाते पीते सब वहीं सीखते थे, गुरु शिष्य परंपरा के अंतर्गत।
एक दफा उन्होंने मेरे नाना जी का कुर्ता प्रेस कर दिया, धोती कुर्ता, और चूनट कर दिया। तो उन्होंने बहुत डांटा उनको, बोले इसको फिर से पानी में भिगाओ, तुम आज चूनट कर दिए कर दिए, फिर हमको जिसकी आदत रहेगी, हमारा जो सिंपल है वो और ज्यादा सिंपल बिना प्रेस का धोती कुर्ता पहनते थे, कंधे पे गमछा रख के टोपी लगाया, ये उनका रूटीन था। और जो रियाज की जो मैं आपको बात बताऊं, जो उनका लगन था, हमारे राम जी मामा जी हमारे बड़े मामा है, उनसे भी बड़े एक हमारे मामा थे, उनके बड़े भाई, उनका देहांत वो बहुत ही मतलब जिसको कहते हैं ना कि जिसको चाइल्ड प्रोडिजी, पांच साल की उम्र में ही इतना कमाल tabla बजाते थे, हमारी मम्मी बताती वो आ, उनका देहांत हो गया पांच साल की उम्र में। और वो रियाज पे पंडित जी बैठे थे रात को दो ढाई बजे के करीब। तो लोगों ने आके कहा कि भाई आपका बेटा ऐसा चला गया है तो चलिए तैयारी करें। तो उन्होंने सबसे कहा कि ऐसा है भाई हमारे रियाज में भी ढाई घंटे कमी है, मैं पांच बजे उठूंगा, तुम लोग लेकर चलो घाट पे, अभी वो तो चला ही गया, अब वो चला गया, हमारे उठने से वो आएगा नहीं, मैं अपना ढाई घंटा ये कम क्यों करूंगा, माँ सरस्वती का आराधना में अभी मेरा ढाई घंटा बाकी है, आप लोग घाट लेके चलिए, मैं वहीं आ जाता हूँ। तो ये उनका जो प्रेम है, उनका लगाव जो था। एक बार मेरी चर्चा हो रही थी भारत रत्न पंडित रविशंकर जी से, उन्होंने कहा कि मेरे साथ एक प्रोग्राम बजाने के बाद मुझे उनसे कुछ एक डेट और कुछ पूछना था, वो चले गए घर, मैं भूल गया, तो मुझे सुबह सुबह निकलना था, कहीं जाना था, कलकत्ता कहीं कहीं जाना था। तो मैं सोचा कि मैं रास्ते में, मैं चार बजे, मैंने कहा मुझे चार बजे निकलना है, मैं उनके घर के पास से होते हुए जाना था मुझे, मैं उनसे आ, पूछ लूंगा उस डेट के बारे में क्या है। बोले वो मेरे यहाँ से ग्यारह बजे गए थे प्रोग्राम खत्म करके, इतने थके चार घंटे के प्रोग्राम के बाद। मैं जब चार बजे उनके घर पहुंचा, मैंने कहा चलो उठाऊंगा उनको क्योंकि जरूरी बात है उनसे करनी है। लेकिन जब उन, उन्होंने कहा मुझे इतना आश्चर्य हुआ कि मैं चार बजे जब उनके घर पे गया तो मैं देख रहा हूँ tabla बज रहा है। वो प्रोग्राम से आके कब उन्होंने रियाज करना शुरू कर दिया। तो बोले मैं तो आश्चर्यचकित रह गया कि इतना चार घंटा हम लोग होता है, चार घंटे प्रोग्राम बजा के चलो एक दिन रेस्ट कर लिया भाई बजाया है ये, लेकिन उनको कुछ नहीं, प्रोग्राम अपनी जगह है, हमारा रियाज अपनी जगह है। तो बोले वो रियाज करते देख करके उनको मुझे ऐसा लगा कि अरे ऐसा भी होता है कि आदमी प्रोग्राम के बाद इतना थका होने के बाद रियाज करे। ये उनका रियाज के प्रति लगन था। इसलिए देखिए उनका जो नानिन नायक उंगली का, और धीरे धीरे वो आज तक नहीं हुआ, आज तक नहीं बजा जो वो बजा के चले गए।
आपने यानी ज्यादा pandit chhote lal mishra जी से सीखा।
जी हाँ, ज्यादातर अपनी माता जी से सीखा, लेकिन उसके बाद अगर किसी से सीखा तो छोटे लाल मिश्रा जी से सीखा।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन मेरी जो पूरी तालीम जो कि अभी तक हुई, अभी पिछले वर्ष ही मेरी माँ ये कोविड का शिकार हुई, तो वरना अभी तक मेरी वो दिल्ली आती थी, जब मैं बनारस जाता था तो कभी कभी उनसे पूछता था। और मैं आपको बताऊं कि अभी भी वो कभी मैं जैसे मैं मेरी आदत है कि मैं tabla लेकर कहीं जहीं कहाँ भी जाता हूँ, छुट्टी के लिए भी जाता हूँ, tabla मेरे साथ होता है। एक दो घंटे का रियाज जरूरी है, खाना रोज खाते हैं, कपड़े रोज पहनते हैं, नहाते हैं, तो रियाज भी जरूरी है। तो मम्मी कहती थी आजकल ये कायदा नहीं बजा रहे हो, आजकल ये बाट नहीं बजा रहे हो। अब बहुत सारी चीजें होती है जो बचपन में सीखी, इतनी चीजें भूल जाती हैं, रियाज में नहीं होती हैं, लेकिन उनको याद होता था ये नहीं सुन रहे तुमसे, तो मैं कहता था हाँ मम्मी वो सालों से नहीं बजाया इसलिए रियाज नहीं है, लेकिन करूंगा मैं। बोले जरा दिखाओ तो भूल तो नहीं गए हो बता के। तो इस तरह का जो ये तालीम था ये माँ से ही हुआ, सब हुआ। फिर बाद में चूंकि एक होता है कि गंडा बंध, तो हमने गंडा बंधन किया pandit chhote lal mishra जी से, लेकिन मेरी जो शिक्षा है वो पूरी तरीके से माता जी से ही रही।
कभी तारीफ भी सुनने को मिली माँ से और पिताजी से, या हमेशा यही होता रहा कि नहीं ये ये बजाना भूल गए हो, ये नहीं बजा रहे हो, वो नहीं बजा रहे हो?
देखिए तारीफ पिता पिताजी से मुझे कभी तारीफ नहीं मिली, ऑडियंस से मिलती थी लेकिन पिताजी से नहीं मिलती थी। वो मैं कहीं कहीं किसी कॉन्फ्रेंस में बजा रहा हूँ, लेकिन वो स्टेज में हमेशा करते थे जोर से बायां लगा के जाइए, कभी नहीं बोले हाँ अच्छा बजाए, अरे वाह लग गया अच्छा बजा रहे हो। और उनका था कि मुझे लड़ा लड़ाए बचपन में काफी, उन्होंने संगत में मुझे लड़ाया, और स्टेज पे भी वही सोचते थे वो, स्टेज पर भी यही सोचते थे कि ये घर मतलब मंच है, या, या हजारों लोग संकट मोचन के प्रोग्राम में मान लीजिए बजा रहे हैं, उदाहरण छोटा सा, हजारों की संख्या में दस हजार लोग बैठे, लेकिन वो नहीं, जब <clears throat> बायां बजाओ ठीक से, ये क्या है, ऐसे ऐसे लग्गी बजेगा। देखिए अब थोड़ा सा तबले पर लग, वो अंत तक अभी तक भी पिताजी गाते हैं तो कहते हैं जब ठुमरी में जब लग्गी का आता है अंत में, आप जानते हैं छोटी चीजों में लग्गी बजती है, और बनारस इसके लिए बहुत प्रसिद्ध है, लग्गी के लिए सबसे अलग लग्गी है, तो कहते हैं अब देखिए जरा बनारस का धादिन नाड़ा सुनिए, अब अच्छा उसमें जरा सी उनको कुछ कमी लगेगी तो स्टेज पे ही नाटते। तो पिताजी से मुझे कभी तारीफ नहीं मिली, बाद में लोगों से मैंने सुना कि नहीं वो बाद में दूसरों से कहते हैं हाँ नहीं अच्छा अच्छा बजाया, लेकिन आ करके जैसा होता है कि जब कहना कि आवा बहुत अच्छा बजाया, ये नहीं हुआ। हाँ मम्मी प्रोग्राम के बाद कहती थी, आशीर्वाद देती थी कि आप बेटा अच्छा बजाए, बहुत अच्छा बजाए, लेकिन पिताजी ने ये नहीं किया। लेकिन यही उनका जो था वो नहीं तारीफ करना, यही मुझे हमेशा मेरे मन में होता था कि नहीं कुछ तो कमी है तभी पिताजी नहीं तारीफ कर रहे हैं। तो ये जो सीखना, ये भी एक तरह का सीखना ही है, उससे मैं सीख लेकर के आगे चलता गया। बचपन में पिताजी से मार भी बहुत खाया, उस समय बहुत बुरा लगता था, लेकिन अब शिवेंद्र जी ये लगता है कि शायद अगर चार झापड़ और खाता मैं तो और अच्छा tabla वादक बन सकता था।
क्या बात है। ये जो आजकल के बच्चे सीख रहे हैं और जिनके पेरेंट्स दो महीने के बाद गुरु से जाके कहते हैं कि ऐसा करिए कुछ सिखा दीजिए जिससे एक कार्यक्रम करने को मिल जाए और थोड़ा सा उसका वीडियो बन जाए, उनके लिए बहुत बड़ी बात है कि अगर चार थप्पड़ और खा गया होता तो शायद और बेहतर tabla वादक बन गया होता।
बिल्कुल हाँ जी बन जाओ।
अच्छा पंडित जी ये भी बताइए, जी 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 आप कुछ कह रहे थे।
अरे जी हाँ नहीं नहीं, अब तो ये होता है कि दो महीने के बाद आगे कहते हैं कि ये पंडित जी इसका प्रोग्राम करवा दीजिए कहीं पे। अरे <laughs> सीखने, और बच्चे भी ऐसे, मैं आपको बताऊं बड़े भी आ रहे हैं जो छह महीने के बाद मुझसे ही पूछते हैं कि अच्छा आपने हरी जी के साथ बजाया, आप गुरुजी फ्री नहीं है तो मुझे मुझे आप अगर नहीं है फ्री, कभी ऐसा होता है वो देख रहे हैं घर में और समय मैं नहीं फ्री हूँ, उस समय मैं कभी शिव जी के साथ बजा रहा हूँ, हरी जी को गुरु जी आप मेरा नाम अगर चाहे तो आप जब डरते हुए कह सकते हैं, मैं फिर अरे सारा उम्र लग गया, अभी भी लगता है कि भी सीखना पूरा समंदर है। तो ये सुनकर के बड़ा लगता है कि धैर्य धैर्य बहुत जरूरी है शिवन जी।
पंडित जी अब अगर आप कुछ हमें सुनाते चलें इस इंटरव्यू में आगे बढ़ने से पहले तो और बातचीत में मिठास बढ़ जाएगी।
ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राय रखें। इसके अलावा Raaggiri को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस करें, जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानी नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। आप वक्त हो तो तुरंत देखें, नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं। हम आपको बता दें कि Raaggiri भारतीय शास्त्रीय संगीत के बारे में जागरूकता फैलाने का एक मंच है, जो एक रजिस्टर्ड ट्रस्ट है और दो हज़ार चौदह से हम छोटे बच्चों के लिए खास तौर पर ये मुहिम चला रहे हैं, जिसका टाइटल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे।